जेहनुमान अनेकों असंभौकारे की जो संसार के लिए आज भी भक्ति का स्तोत है माता सीता की खोज में शितिष तक फैले समुद्र को लांग उन्हें श्रिराम के मुद्र का दे आश्वस्त करना और श्रिराम के दुख का भंजन करना लंका दहन कर रामन को चेतावनी देना ढाता लक्ष्मन के प्राण बचानी है तू संजीवनी लाना अथ्वा मेगनात के नाखवास से संपून वानर सेना को बचाना राम रामन युद के खेवन हार्थ रहन मान जी पाप पर पोने के विजए में सहायक थे हनमान जी अंत में अधर्वी रामन का अंत हुआ अधर्व और पापों के नाश के साथ संसार में स्थापना हुई राम राज्जी की और धिले धिले तेता युग की वो अंतिम घड़ी आ गई जब माता सिता को धर्टी में समाहित होना पड़ा और प्रभु श्री राम के भी संसार से जाने का समय समीत आ गया किन्तु नियती के इस दुखत चक्र से अंजान हनमान जी अब भी प्रभु राम की भक्ती में स्थाइम को भूले नंदी ग्राम में वास करते हैं जहां कभी प्रभु राम के वनवास जाने के बाद ब्राता भरत ने एक तपस्ट्री की तरह जीवन्यापन किया था अब भक्ती के उसी धाम नंदी ग्राम में वहां के सच्चे और प्यारे लोगों के साथ रहते हैं जन जन के मंगल मैं भगवान हनमान हानुमान जी की आरती का समय हो गया और सब ऐसे निश्चिन्त है जैसे सुबह हुई ही नहीं जय हनुमान काकी जय जय हनुमान कहने को तो तुम पूरे गाउं के प्रधान हो पर हनुमान जी की भक्ती में सबसे पीछे हो अब तक तुमने जल का कलश तक नहीं भरा हाँ नहीं तो काकी कलश तो भरा है काकी चलो चलो शिक्रेता करो शिक्रेता करो जुम्री हनुमान जी को पसंदे वो लड्डू बन गए के नहीं माई काकी लड्डू के साथ-साथ खीर हलवा पुरी सब तयार है किन्तु हमें बड़ी चिंता हो रही है चिंता तो मुझे है कि हनुमान जी के भोग में कोई कमी नहीं रहने waiver आ गई निठली बाल-मंडली हान नहीं तो हाँ नाइक तो क्या माई खाके निठली मंदली निकाकी हनुमान बालक मंदली जो हनुमान जी के सारे अधुरे कारे पुरे करती है वो तो तब करोगे ना जब हनुमान जी कोई काम अधुरा छोड़ेंगे वही तो माय काकी, हन्मान जी कोई कार्य उज्रा छोड़ते ही नहीं और तुम लोग कोई कार्य पुरा करते नहीं नहीं काकी, हन्मान जी के आर्थी के सारी तहियाने करके लाए है लाल कुष्प, लाल चंदन, तुलसी दल और आंके पत्तों का हार काकी पर हे कहाँ? गजोधार? ध्यान से देख लो काकी, एक समान में नी छूटा है हाँ, हाँ, देख लिया पर हनुमान जी, अपनी मा अंजना से मिल पर अब तक लोटे खुले कहीं वो अपनी माता अंजना ती प्रेम में हम नंदी कराम बास्यों को भूल तो नहीं गए चिंता बत करो चाहे संसार में कुछ भी हो जाए हनुमान जी अपनी एमाइका के को कभी नी भूलेंगे देखा, मैंनी कहा था ना हनुमान जी आ जाएंगे, वो अवश्य आएंगे उनका शंक ना सुनाई दे रहा है, वो आश्रम में आ चुके है अरे वैजन्ती तुम शंक बजा रहे थी? अरे काका, ये तो दिखी रहे कि संक हम बजा रहे थे और बजा बजा कर, बजा बजा कर हनुमान जी को पुका रहे थे लगता है, हनुमान जी हमें सच मुझ भूल गए हमें तो बड़ी चिंता हो रही है, अब क्या करे हम? चिंता से नहीं भजन और कीर्तन से हनुआन जी आएंगे इसलिए हम सब को उन्हें भक्ति भाव से कुकारना होगा हो की जये हे महावीर महाबली हनुमत भक्तन को अपने दर्शन दी जये संकट मोचन जय हनुमान जन जन के स्वावी भगमान संकट मोचन जय हनुमान जन जन के स्वावी भगमान नित प्रति दिन हम भोग लगावे मन वान जित फल तुमसे पावे कौन सभूल भई के ही कारण तज दिन होका है हमको है तारण आन खड़े हम तुम्हरे द्वारे व्यापुल नैना बाट निहारे हम प्यासे तुम दया के सागर हम को अपनी शरण में भगवन ली जै संक्र दमोचन जय हनुमान जन जनके स्वामी भगवान जरके साथिवादा प्रियों? कर दो पाक भी टाक फॉट सा जोड़ा का फॉट सुपर भाड़ा देशा जो एपाद कुछ जोड़ा जो जोड़ा जोड़ा हुट आप जोड़ास्स का छोड़ा हो उसक्षा? यह हनुमान जी कौन सरूप दारणगर कर आ रहे हैं यह मंगल में हनुमान जी नहीं हम सब का मंगल करने हो लो कोई फड़ा से अकटा रहा है आई बाओ बाओ बाओग बाओग बाओगगगग। कि अपल पुट से ठाए इस नहोगा कि नहोगा कि अजय को व कि अपल ऑई पहesz हैं कि अपल पुट्ट सस नहोगा कि अपल दॉब और पे अखे बहुब अपलाग नह भी जाए अब आगे जाने का तो कोई माल्ग नहीं है अब तो केवल हनुमानची का इसा आ रहा है हे पवन पुत्र कहा है आप हम सब आपकी शरन में आए हैं रक्षा कीजिए हमारी रक्षा कीजिए हमारी रक्षा कीजिए हमारी राथ तकान पुजिए हमारी ज जैस्ष्रीराम हर्णुमान जी यह चलतों फिरसे हमारी ओर आ रहा है लगता है इसकी हमसे कोई शत्र होता है जी चलतों प्रादों चलतों कितने साथ मेद्रा उबगा विराचे काते मुझे जरें उसाचे जी चलतों के सरी नंतर फेज अधाब महाद कमंदर बिद्यावान कुई यक चाथो, गांपाच अरी देखो आपो, अगुचर इत्न सुनी देखो रशी स्थी तामन पासिया में भुचाथो, निस्कों इत्वाभा कि पुलू, तद्रू कि पिद्यार आपकिंजद कृतर ऊधो, तद्रू कि कर दो देखो एकुशुत। इस जल्क को रोकने के लिए इसके उद्गम का पता करना होगा कि ये आ कहां से रहा है तो इस कुएं से आ रहा है जल्क लगता है तुझे पाताल भेजना ही होगा पड़े क्रोधित लगते हो किन्तु व्यर्थ में क्रोध करने से समस्या केवल बढ़ती है सुधर्ती नहीं लगता है तुम्हें रोकने का कोई और मार्ग ढूंड़ना होगा जैश्री राम चल पुरुष आनद मंगल से तो हो ना कोई कष्ट तो नहीं इस छोटे से कलेश में मैं तुम्हारा कष्ट समझ सकता हूँ जैश्री पुरुष पर अब मैं तुम्हें इस कलेश से तभी मुक्त करूँगा जब तुम मुझे ये वचन दो कि अब तुम किसी का अहित नहीं करोगे मैं यहां किसी का अहित करने के लिए नहीं आया था मैं तो बस आपको कुछ समरण कराने आया था अर्थात तुम्हारा ख्रोद केवल मुझ पर था तो ठीक है जलपुरुष मैं कलश का मुक खोल रहा हूँ कि तुम्हें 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 पुना इस कलश में बंद करने में मुझे पल भर भी नहीं लगेगा तो बोलो कौन हो तुम और यहां क्यूं आये हो प्रभू मेरे दुख और करोद का कारण ये है कि आप अपने राम काज में अपने भक्त महानत को भूल गए मैं कुछ समझा नहीं स्भरण कीजे प्रभू जब धाता लक्षमन को मेगनात की शक्ती लगी थी और उनके प्राण संकट में थे तब आप संजीवनी भूटी लेने गए थे उस विकट खड़ी को मैं कैसे भूल सकता जब प्रथम बार मैंने प्रभू श्री राम की भी आँखों में आसू देखे थे उसी समय एक साधू के कहने पर आप रोण गिरी परवत पर रुके थे और मेरे जल में सनान करने आये थे तब मैंने आपको सनान करने से रोका था और आपको रावन के भेजे आसूर कालनेमी के छल से अउगत कराया था वो आपके रामकाज में विग्न डालना चाहता था ताकि आप समय पर संजूनी पूटी ले जाने में असफल हो प्रभू आपने कालनेमी का वद किया था और मुझे प्रसंद होके मुझे वचन दिया था कि रामकाज पूर्ण होने के बाद आप मेरे जल में स्नान करेंगे सत्य कहा माहनद मुझे सब कुछ समरन आ गया है तुम्हारी साहता भी और तुम्हें दिया हुआ वचन दि इतने वर्ष बीत गए प्रभू मेरी प्रतिक्षा क्रोध में बदलने लगी और जब मुझे क्यात हुआ कि आप नंडिक राम वास करते हैं उसी क्रोध वश आप से मिलने चला आया प्रभू मैं तुम्हारे मन की स्तिती समझ सकता हुँ माहनद किन्तु भूल मेरी ही है मैं ही तुम्हें दिया हुआ वचन भूल गया ये तु अब तेर किस बात की माहनद मैं अभी सी क्षण तुम्हारे जल से सनान करके कपिकी नेला अपरम पारा कपिकी नेला अपरम पारा पूर्ववचन कर दीन ही पूरा जही चल से चकत्रुप्त हो सारा वही संत्रुप्त हुनी चल धारा धन्य हो रहा महानद का जल दे रहे भगवन भक्ती का फल कपिकी नेला अपरम पारा प्रभू आपने मेरे जल में सनान करके मेरे सारे पाप धू दिये धन्य हो प्रभू सब लोग का गए अभी तो यही थे आप लोग यहां बैठें और मैं आपको पूरे गाओं में ढून रहा हूं लगता है आज आप सब मुझसे रूठे हुएं अच्छा तो माई काकी भी रूठी है मुझसे तो बताएए माई काकी क्यों रूठी है अपने इस पुत्र से वो इसलिए हनुमान जी क्योंकि आप अंजट प्रदेश जाते ही हम नंदिग्रा मास से गोतों भूली जाते हैं किन्तु मैं तो अपनी माता से मिलने जाता हूं वो भी मास में केवल एक दिन आपके बिना हमारे लिए एक दिन भी एक यूप के बराबर है हाँ हनुमान जी जब तक आपके दर्शन नहीं हो जाते हमारा दिन आरंभ नहीं होता हमें वचन दी जी हनुमान जी कि आज के पश्चात नंदिग्राम पहुँशने में आप एक्षण का भी विलम नहीं करेंगे सच कहूँ आप सभी से मुझे माता अंजना से कम स्नेह नहीं मिलता और नंदीग्राम मुझे अंजन प्रोदेश से कम प्रिय नहीं है इसलिए तो सीग्र आती सीग्र मैं नंदीग्राम लौट आता हूँ माई का की अपने इस पुत्र को भोजन नहीं कराओगी चलो चलो बहुत भूक लगी है हनुमान जी राता काल से सब लोग आपके लिए स्वादेश्ट भोजन मना कर बढ़ी थे किन्तो महानत अपने साथ सब कुछ बहा ले गया भोजन बनाएं तो बनाएं कैसे वो तो मैं भी केड़ी घंड मांजी महानत तुम्हारे कारण मेरे भोजन में विलंब हो रहा है किन्तो कोई नहीं मैं इस समस्या को अब भी सुलजा देता हूँ भक्ति प्रेम जिस्भी मन में जागे जै धनुमार जै शरी राम भक्ति प्रेम जिस्भी मन में जागे सब समान भगवन के आगे भक्त भक्त में भेद भावना सब से बढ़ के प्रेम भावना निश्दिन जै हनुमार पुकारो जै हनुमत जै भक्ति प्रेम जिस्भी मन में जागे अब सब के भोजन और प्रेम से मेरी आत्मा और मन दोनों दृप्त हो गए अब मुझे आज्या दें और बालकों कल प्राता अखाडे में अभ्यास के लिए अवश्य पहुँच जाना जै हनुमान जी जै हनुमान जी जै हनुमान जै श्री राम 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 राढ्ये शीराम जै हनुमान जै श्री राम जै श्री राम हाँ तो बालकों आज मैं तुम्हें एक नया दाओ सिखाऊंगा आज हम सब रक्षा और प्रहार दाओ का अभ्यास करेंगे हनुमान जी मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है जब संसार में सारे सेंगटों को समाप्त करने वाले आप हमारे साथ हैं तो मैं गदायूद सीखने की आवशक्ता ही क्या है बच्चों सबके रक्षक केवल प्रबुराम है अच्छा आप एक बात बताओ आपने ध्यान दिया है कि उन्होंने कौव माता को सींख क्यों दिये है या हिरन को तीवर गती से भागने की शक्ती क्यों दिये है हनुमान जी क्यों दिये है आत्म रक्षा के लिए दिये बच्चों भगवान भी उन्हीं की रक्षा करते हैं जो स्वेम की रक्षा करते हैं इसलिए मैं आप सबको आत्म रक्षा के लिए गदायूद सिखा रहा है अब हम पूरा मन लगाकर गदायूद सीखेंगे जी हनुमान जी गदा नीचे एक एक दो तीन तीन अब मैं तुम्हें रक्षा दाओ सिखाता हूं चलो अभी सब अभ्यास करो एक एक दो दो तीन रहार यह अचानप से सारे पक्षी करंथन करते हुए अयोध्या की और क्यों जा रहे है यह किसी संकट का संकेत तो नहीं बच्चों गदा नीचे आज का पाठ पूर्ण हुआ अब आप सभी अपने घर जा सकते हैं प्रभू श्री राम के दर्शन के लिए रहे हैं किन्तो इनके मुख पर प्रसन्दा नहीं व्याकुलता है मुझे ग्यात करना होगा की दौत क्या है प्रभू श्री राम के तेज से सदैत जग मगाने वाली उनकी ये चरण पादुका आज मिस्टेज कैसे है कहीं है यद्ध्या में कुछ अपरिय तो नहीं गटने वाला हे माहबली हनुमान आपका संदे है सत्य है केवल आयोत्या ही नहीं अपितु संपून संसार की सबसे दुखत घटना का जाक्षी बनने जा रहा है ये यम क्योंकि प्रभु श्रीराम के सारे कालिय इस प्रित्वी पर पूर्ण हो चुके है और अब प्रभु श्रीराम को इस संसार से विदा लेने का समय आ चुका है मैं यम प्रभु श्रीराम के महा प्रस्थान के लिए उन्हें इस प्रत्वी से लेने आ रहा हूँ वेने आ रहा हूँ तो आज की बात अनुमान जी अपने आराध्य प्रभु श्रीराम को होग नहीं लगा पाएंगे यम देव लोट चाहिए यम लोग मैं प्रभु राम के लिए संभोन श्रिष्टी से युद्ध कर सकता हूँ आज की बात अनुमान जी अपने आराध्य प्रभु श्रीराम को होग नहीं लगा पाएंगे यम देव लोट चाहिए यम लोग मैं प्रभु राम के लिए संभोन श्रिष्टी से युद्ध कर सकता हूँ मैं प्रभु राम के लिए युद्ध कर सकता हूँ